हेलो फ्रेंग्स वेल्कम टू माई चैनल कैसे है आप सब तो आज मैं बनाने जा रही हूं सामधर सबसे पहले मैंने कुपकर में ही ले लिया एक कर्ची इसमें डाल दूंगी थोड़ा सा इसमें मैं डालूंगी टमाटर बारिश को पेल हुए थोड़ा का द्रख क्याज लशन के दिना बना रही हूं नसामबर जार प्याज लशन नहीं डाल रहे हूं तिर तमाटर और अद्रख तो देखिए आप इसमें थोड़ा का नमक डाल दूंगी आकि तमाटर जल जाए अब इसमें पानी गला दूंगी मैं एक गिलास क्योंकि सब्जियों में सभी निकले का पानी हाँ तो सांबर के लिए सब्जें मैंने काटके रखी थी इनको धोली है मैंने घिया पेठा गाजर बीन्स इसको कुकर में डाल लेंगे टमाटर और अद्रख डाला था इसमें मैंने प्याज लसन नहीं डाला क्योंक दोली सब्जियों के डाल दूंगे सारी और एक गिलास पानी डाला है इसके बाद डाल डाल दूँगे सांबर वाली ए यह जो जोली हाई गरीफ चालियों अनुन दुश्यों कि चिना अब इसको धोलिया है इसको नहीं पहले डाल दी थी अध्रक टमाटा डाला हुआ इन सब्जियों के साथ अब यह डाल डाल दूँगी दो गिलास पानी डाला है इसमें एक गिलास कम लग रहा था तो मैंने एक गिलास डाला है इसको 5-6 विसल दिला के फिर खोल के देखी में इसको कितनी तयार हुई है चमच नमक डालूँगी क्योंकि आदा चमच मैंने पहले भी डाला था जब टमाटर डाले थे टमाटर अद्रब और हल्दी डाल लूगी आदा चमच अब इसको तबर करके रख देंगे चार-पच विसल आजें फिर देखते तो जब तक दाल को विसल आ रही है हम इसका को बिल ले लिए जीरा डाल लें ते थोड़ा सस जीरा चटक जाए इसी मेरा जाल देटें थोड़ी सी अ अब कि क्याल मिर्च डाल जेते हैं कि कि ज़ीरा पाइब जिरा चतक में लग गया तो पाई इसके Plaz घनी कमच नल मिर्च डाल दिया इक चमच मिर्च डाल दिया आप हमनेश्वात का कि इसको तड़के में डाल देते हूं कि बढ़िया खुश्बू आ रही है बीना प्याज लसंग के इसको हम उबाला दिला लेते हैं थोड़ा सा कि इसको थोड़ी देर पकने देते हैं दो मिंट के लिए तो देखिए आप बिना प्याज लसंग के कितना बड़ा यह कलर आया है थोड़ा सा धन्य डाल देंगे तो यह हमारा सांबर बनके तैयार हो गया है वो मेरी सांबर की यह राशी पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और सब्सक्राब कर दीजिए मेरा चैनल थैंक्यू फॉर वाचिंग कॉमेंट करके जरूर बताएगा ओके बाय बाय टेक्यार झाल